संत्र रविदास की मनाई गई जयंती कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मुख्य अतिथी समाज से वी मनोज कुमार पांडे ने कहा कि संत्र रविदास जी भारत के उन महापुरुशों में से एक है जिन्होंने अपने आध्यात्मिक वचनों से सारे संसार को आत्मग्यान एकता भायचारा पर जोड़ दिया रविदास जी के कठोर तपस्या भक्ती एवं ज्यान से प्रभावित होकर अनेक राजा और रानिया इनकी शरण में आकर भक्ती मार्क से जुड़े इन्होंने समाज में फैली कुरीतियों जैसे जातपात के अंत के लिए काम किया इनका जन्म पंद्रवी शताब्दी के माग शुकल पक्षपूर्निमा दिन रविवार को काशी में हुआ था यह हमारे समाज में आज भी आध्यात्मिक ज्यान और भारतिय संस्कृति के प्रकाश पुझ की तरह याद किये जाते हैं उनकी लिखी कविता अपनी चाया में भगवन बिठा ले मुझे मैं हूँ तेरा तू अपना बना ले मुझे मुझे गम का न गम न खुशी की खुशी है अंदेरा भी मेरे लिए अब रोशनी भूल जाओं तो जग से उठा ले मुझे मैं हूँ तेरा तू अपना बना ले मुझे देखकर मैं किसी की खुशी ना जल्लू राह इंसानियत की हमेशा चलूं मैं जियो जब तलक आजमा ले मुझे मैं हूँ तेरा तू अपना बना ले मुझे कार्यक्रम की अध्यक्षता कर रहे प्रधान प्रतीनीदी प्रेम कुमार गौर ने कहा कि संत्र विदास जी साधू संतों की संगत से परियाप्त ग्यान प्राप्त किया वह कार्य में छोटे बड़े का भेदभाव नहीं करते थे इसलिए वह जूता बनाने का कार्य किया करते थे यही उनका व्यवसायथा और संत्रामानंद के शिशे बनकर उन्होंने आध्यात मिक्या नर्जित किया कार्यक्रम को विशिष्ट बीटीसी वेलफेर ब्लॉक इकाई कस्या के अध्यक्ष नागेंद्र त्रिपार्थी, गामा यादव, योगेंद्र यादव आदी ने संबोधित किया कार्यक्रम के अंत में मद्दाता जाग्रूकता अभियान के तहट मद्दान करने हेतु सब को शपत दिलाया गया कार्यक्रम में उपस्थित छात्र छात्राओं को मुख्य अतिती मनोज कुमार पांडे के कर कमलों द्वारा पुरसकार वित्रित किया गया कार्यक्रम का संचालन वा अभार व्यक्त विद्यालय के प्रधना ध्यपक शैलेश कुमार त्रिपार्थी ने किया इस अफसर पर नागेंद त्रिपाथी, बालमी की दुबे, व्यास यादव, केदार सिंग, सत्यम तिवारी के अलावा कुमारी अर्चना यादव, कुमारी सिम्रन खातून, कुमारी शिल्पा दुबे, कुमारी निक्की कुश्वाह, राजन यादव, दिवाकर यादव, अमर पुजा गुपता के अलावा रसो या आशा देवी आदी लोग मुखे रूप से उपस्तित रहें। जन्मंच खबर के लिए बैजनात जैस्वाल की रिपोर्ट।